प्यारे बच्चों नमस्कार, मैं दीपक स्वागत करता हूं आप सभी का आपके प्यारे से YouTube चैनल जिसका नाम है dls education vidyakul. तो प्यारे साथियों, आप सभी लोग कैसे हैं? आशा और उम्मीद होगा कि स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपनी पढ़ाई को जानदार शानदार तरीके से कर रहे होंगे। प्यारे साथियों, आपकी परीक्षा है 19 फरवरी को, तो आपको लग रहा होगा डर, यानी कि आप सोच रहे होंगे कि भूगोल के ऐसे प्रश्न मिल जाएं जो कि 19 तारीख की प्रथम पाली और द्वितीय पाली में सीधे पूछे जाएं। तो प्यारे साथियों, आज की क्लास में यही होगा, आपको भूगोल से अगर प्रश्न मिलेगा, अगर प्रथम पाली और द्वितीय पाली में जब आप 19 तारीख की परीक्षा में बैठेंगे ना, तो वो आज की क्लास से मिलेगा। तो प्यारे साथियों, आप सभी लोग क्लास में जल्दी से जुड़े आइए और आज के महत्वपूर्ण सेशन की हम लोग करेंगे शुरुआत, यानी कि भूगोल के वो 300 प्रश्न आज हम देखेंगे जो कि बार-बार परीक्षाओं में पूछे गए हैं। तो साथियों आइए देर न करते हुए हम लोग पहले प्रश्न की तरफ चलते हैं। पहला प्रश्न हमारा है, प्रथम पृथ्वी सम्मेलन कहाँ हुआ था? यह लगातार परीक्षाओं में पूछा गया है साथियों, तो इस बार पूरी उम्मीद है कि आपकी परीक्षा में पूछा जाएगा। याद रखिएगा इसको। इस प्रश्न का जो सही जवाब होगा क्या होगा? रियो डी जेनेरियो। ठीक है, ये पड़ता कहाँ है अगर आपसे पूछ लिया तो ये कहाँ पड़ता है? ये पड़ता है ब्राजील में। कहाँ पड़ता है साथियों? ब्राजील में। अब आपके सामने यहां पर दिख रहा है चार विकल्प, मतलब चारों विकल्पों में से तीन विकल्प और भी बच रहे हैं। जैसे अगर आपके सामने दिया है ना जिनेवा, तो अगर आपको जिनेवा के मुख्यालय जरूर याद रखना चाहिए। जैसे आपसे पूछ लिया डब्ल्यू एच ओ का मुख्यालय कहाँ स्थित है, डब्ल्यू एच ओ का मुख्यालय, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का मुख्यालय कहाँ है साथियों, तो आप क्या बताओगे? आप बताएंगे जिनेवा में। अगर आपसे पूछ लिया कि अंतरराष्ट्रीय व्यापार संगठन, अंतरराष्ट्रीय व्यापार संगठन का मुख्यालय, अंतरराष्ट्रीय व्यापार संगठन का मुख्यालय कहां पर है, तो अंतरराष्ट्रीय व्यापार संगठन का भी मुख्यालय कहां पर है, वो भी है जिनेवा में। ये दो आपके लिए इंपॉर्टेंट है जो कि लगातार परीक्षाओं में पूछा है, जिसे इसे डब्ल्यू टी ओ भी बोलते हैं ना, अंतरराष्ट्रीय व्यापार संगठन को डब्ल्यू टी ओ भी बोलते हैं, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन। आपसे कभी-कभी ना इसकी स्थापना पूछ लेता है कि इसकी स्थापना कब हुई थी, तो इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ पचानवे को, उन्नीस सौ पंचानवे को। उसके बाद देखिए यहाँ पर वाशिंगटन लिखा हुआ है ना, तो इसको बोला जाता है वाशिंगटन डीसी। ये क्या है? यूएसए का एक क्या है, नगर है। यहाँ पर क्या होता है देखिए, वाशिंगटन डीसी में आपसे क्या पूछता है कि यहाँ पर किसका मुख्यालय है, तो देखिए आईएमएफ का। ये डायरेक्ट क्वेश्चन पूछता है साथियों कि आईएमएफ का मुख्यालय कहां पर स्थित है, तो आप बता दीजिएगा वाशिंगटन डीसी में। तो यहाँ हेग लिखा हुआ है ना, तो हेग में क्या है, तो देखिए अंतरराष्ट्रीय, अंतरराष्ट्रीय, अंतरराष्ट्रीय हेग कहाँ पड़ता है आपसे ये पहले पूछेगा प्रश्न, तो हेग तो पड़ता है आपका नीदरलैंड में। ठीक है, कहाँ पड़ता है? हेग पड़ता है आपका नीदरलैंड में। ठीक है, अंतरराष्ट्रीय न्यायालय, अंतर अंतरराष्ट्रीय न्यायालय कहाँ पर स्थित है? तो नीदरलैंड में स्थित है। साथियों, एक प्रश्न से ना इतने प्रश्न आपके तैयार हो गए हैं, तो इन सभी बातों को एकदम नोट करके रखिएगा, क्योंकि परीक्षा में कहाँ से प्रश्न पूछेगा इसको आप लोग डिसाइड नहीं कर सकते हैं। तो ये रहा पहले प्रश्न का सही जवाब, रियो डी जेनेरियो यानी कि ब्राजील में स्थित है और इसे प्रथम पृथ्वी सम्मेलन भी कहा जाता है। कब हुआ था? उन्नीस सौ बानवे में हुआ था। इसको आप लोग याद रखिएगा। कब हुआ था ये? तो उन्नीस सौ बानवे में हुआ था। बात समझ में आ गई ना? अब आइए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न क्या है? सौर ऊर्जा निम्नलिखित में से कौन सा संसाधन है? मानवकृत, पुनः पूर्ति योग्य, अजैव या फिर अनवीकरणीय। इसका मतलब क्या होता है? देखिए ये जो सौर ऊर्जा है ना, ये कैसा है? अनवीकरणीय है। अनवीकरणीय का मतलब क्या होता है? जो पुनः प्राप्ति योग्य नहीं होते, यानी कि जिसका आपने यूज कर लिया और वो हो जाएगा समाप्त, तो वो क्या कहलाता है? अनवीकरणीय। तो सौर ऊर्जा क्या है? अनवीकरणीय। पवन ऊर्जा क्या है? अनवीकरणीय पवन ऊर्जा। तो आप लोग इसको याद रखिएगा साथियों कि इस प्रश्न का जो सही जवाब होगा वो क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? तो देखिए यहाँ पर ना आप परीक्षा में जब भी बैठोगे ना, आपको ऐसे लिखेगा पांच जून, पांच जुलाई, पांच अगस्त, पांच सितंबर, तो आपको लगता है ना कि पांच तो याद है लेकिन कौन सा पांच होगा, तो ऐसे में कंफ्यूजन होती है। किंतु मैंने यहाँ विकल्प ऐसे लगाया ना साथियों कि जैसे एक प्रश्न से आपके चार प्रश्न तैयार हो। तो आपको तो पता हो गया विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है, पांच जून को मनाया जाता है, ये सही है। किंतु अगर आपसे पूछ लिया ना कि अंतरराष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है, अंतरराष्ट्रीय महिला दिवस, तो अंतरराष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है कब? आठ मार्च को, अंतरराष्ट्रीय महिला दिवस। किंतु आपसे अगर पूछ लिया ग्यारह जुलाई को कौन सा तारीख मना, कौन सा दिन मनाया जाता है, तो विश्व जनसंख्या दिवस। विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? ग्यारह जुलाई को मनाया जाता है। उसके बाद देखिए चौबीस अक्टूबर लिखा हुआ है ना, तो यहाँ पर क्या मनाया जाता है? संयुक्त राष्ट्र दिवस, संयुक्त राष्ट्र संघ दिवस, संयुक्त राष्ट्र संघ दिवस। ठीक है, अब आइए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न होगा हमारा, अगला प्रश्न है किसने कहा संसाधन होते नहीं बनते हैं? देखिए जिम्मरमैन ने कहा था, महात्मा गांधी, सुभाष चंद्र बोस, इनमें से कोई नहीं। तो आपको बताना है जिम्मरमैन ने, ये देखिए संसाधन होते नहीं बनते हैं, इंपॉर्टेंट प्रश्न है आपके सामने। जिम्मरमैन ने कहा था, ऑप्शन ए आपका क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही हो जाएगा ऑप्शन ए। अब यहां पर देखिए आपसे महात्मा गांधी से भी प्रश्न पूछता है ना कि महात्मा गांधी को महात्मा किसने कहा था? तो देखिए महात्मा गांधी को महात्मा किसने कहा था? तो महात्मा गांधी को महात्मा कहा था किसने? रविंद्रनाथ टैगोर ने, रविंद्रनाथ टैगोर ने, रविंद्रनाथ टैगोर ने। उसके बाद याद देखिए कि महात्मा गांधी को इन्होंने महात्मा कहा रविंद्रनाथ टैगोर ने, और महात्मा गांधी ने रविन्द्रनाथ टैगोर को गुरुदेव कहा। क्या कहा था? गुरुदेव। तो ये भी याद रखिएगा कि रविन्द्रनाथ टैगोर को महात्मा गांधी ने क्या कहा था? गुरुदेव कहा था। अब यहाँ पर देखिए, महात्मा गांधी भारत कब आए, ये भी प्रश्न पूछता है। तो 9 जनवरी 1915 को भारत आए, इसीलिए 9 जनवरी को क्या मनाते हैं हम? 9 जनवरी को मनाते हैं विश्व प्रवासी दिवस। आपसे पूछता है महात्मा गांधी के द्वारा पहला प्रथम सत्याग्रह, महात्मा गांधी के द्वारा प्रथम सत्याग्रह कौन सा चलाया गया था? प्रथम सत्याग्रह तो वो चलाया गया था आपका चंपारण। चंपारण कब हुआ था? 1917 में। कब हुआ था? 1917 में। तो ये याद रखिएगा, आप लोगों के लिए ये सारे पॉइंट जो है ना इंपॉर्टेंट हैं। अगला प्रश्न क्या होगा? अगला है प्राकृतिक संसाधनों के संरक्षण के लिए 1968 में कौन सा कन्वेंशन हुआ था? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है साथियों, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। क्या हो जाएगा आपका? Wetland wetland convention, option B आपका क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही हो जाएगा, याद रखेंगे ना। अगला प्रश्न है, अगला है पंजाब में भूमि निम्नीकरण के क्या मुख्य कारण है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है, कई बार परीक्षाओं में पूछा है। तो मतलब ऐसा क्या रीजन है कि पंजाब में जो है ना भूमि उतनी नहीं है, तो क्या होगा? अति पशुचारण, वनोन्मूलन, अधिक सिंचाई। तो देखिए यहाँ पर ना अधिक सिंचाई के कारण क्या हो गया है, भूमि जो है वह बहुत कम है। मतलब क्यों? भूमि निम्न होने का प्रमुख कारण क्या है आपकी? अधिक सिंचाई है। अगला प्रश्न है कि मरुस्थलीय मृदा किस राज्य में पाई जाती है? मरुस्थलीय मृदा का मतलब होता है साथियों क्या होता है कि जहां पर मरुस्थल पाए जाते हैं, ऊंचे ऊंचे मरुस्थल, मतलब जिसे एक पत्थरों का ऊंचाई पर पाया जाना क्या कहलाता है? मरुस्थल कहलाता है। मरुस्थल का मतलब होता है जहां पर खेती वगैरह की जा सके, पूरी बंजर भूमि हो। तो कहाँ पाया जाता है आपके? राजस्थान में होता है ना, राजस्थान। ऑप्शन बी आपका क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। अगला प्रश्न होगा, मेढक को प्रजनन को नष्ट करने वाला रसायन कौन सा है? तो देखिए ये आपके लिए ना मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न होने वाला है परीक्षा की दृष्टि से। क्या होना है? बेंजीन, यूरिया, एड्रीन या फिर फास्फोरस। तो क्या हो जाएगा? एंड्रीन, एड्रीन हो जाएगा बेटा, ऑप्शन सी। साथियों ऑप्शन सी आपका बिल्कुल सही होगा। अगला प्रश्न होगा, काली मिट्टी उपयुक्त होती है, काली मिट्टी उपयुक्त होती है किसके लिए? कपास के लिए। क्या कपास के लिए? आप देखिए, देखिए सफेद सोना किसे कहा जाता है? सफेद सोना ये किसे कहा जाता है? कपास को ही कहा जाता है। उसके बाद देखिए काली मिट्टी सर्वाधिक कहाँ पाई जाती है? काली मिट्टी सर्वाधिक भारत में कहाँ पाई जाती है? तो ये पाया जाता है आपका महाराष्ट्र में। कहाँ पर? महाराष्ट्र में पाया जाता है। काली मिट्टी का अन्य नाम क्या है? रेगुर मिट्टी या कपासी मिट्टी, रेगुर मिट्टी या फिर कपासी मिट्टी। आपसे प्रश्न पूछता है काली मिट्टी का निर्माण किससे होता है? ज्वालामुखी के उद्भेदन से, ज्वालामुखी के निकलने से, ज्वालामुखी के उद्भेदन या फिर निकलने से क्या होता है बेटा? काली मिट्टी का निर्माण होता है। इसको आप लोग याद रखिएगा। अगला प्रश्न होगा, अगला है सोपानी कृषि प्रचलित है। सोपानी कृषि का मतलब होता है ना जो सीढ़ी नुमा खेत होते हैं ना, इसे कहते हैं सोपानी कृषि। जहां पर सीढ़ी नुमा खेत बनाए जाते हैं उसे कहते हैं सोपानी कृषि। सीढ़ी नुमा खेत वहीं बनाए जाते हैं जहां पर क्या होता है आपका, जहां पर पहाड़ होते हैं। पहाड़ आपके कहाँ मिलते हैं? उत्तराखंड में। ऑप्शन डी आपका सही होगा। अगला प्रश्न होगा, अगला है देश के बांधों को किसने भारत का मंदिर कहा था? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न, देश के बांधों को भारत का मंदिर किसने कहा था साथियों? तो कहा था पंडित नेहरू ने। कौन थे ये? भारत के प्रथम प्रधानमंत्री, भारत के प्रथम प्रधानमंत्री, भारत के प्रथम राष्ट्रपति, भारत के प्रथम राष्ट्रपति, ठीक है, तो कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। स्वामी विवेकानंद ने विश्व हिंदू धर्म सम्मेलन में कब भाग लिया था? अठारह सौ तिरानवे में। कहाँ लिया था? विश्व हिंदू सम्मेलन में, विश्व हिंदू धर्म सम्मेलन में भाग लिया था। विश्व हिंदू धर्म सम्मेलन में भाग लिया था। कहाँ पर लिया था? शिकागो अमेरिका में। कहाँ पर? शिकागो अमेरिका में। याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, बृहद क्षेत्र में जल की उपस्थिति के कारण पृथ्वी को क्या कहते हैं साथियों? देखिए, पृथ्वी को जल की उपस्थिति के कारण कहा जाता है आपका नीला ग्रह। क्या कहा जाता है? नीला ग्रह। लाल ग्रह किसे कहते हैं? लाल ग्रह कहते हैं मंगल को। हरा ग्रह किसे कहते हैं? अरुण को। हरा ग्रह अरुण को। भोर का तारा किसे कहते हैं? शुक्र ग्रह को। किसको? शुक्र ग्रह को क्या कहते हैं? भोर का तारा। उसके बाद पृथ्वी की बहन किसे कहते हैं? पृथ्वी की बहन, पृथ्वी की बहन भी किसे कहा जाता है? शुक्र को कहा जाता है, याद रखिएगा। तो इस प्रश्न का ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है, प्राणियों के शरीर में कितने प्रतिशत जल की मात्रा निहित होती है? तो ये निहित होती है सत्तर प्रतिशत, ऑप्शन डी आपका बिल्कुल सही होगा। अगला प्रश्न है, नर्मदा घाटी परियोजना किन राज्यों से संबंधित है? तो नर्मदा घाटी परियोजना कहाँ है? बिहार, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, तमिलनाडु, केरल, कर्नाटक, पश्चिम बंगाल, उत्तर प्रदेश, पंजाब, गुजरात, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश। तो क्या हो जाएगा? गुजरात, महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश। यहीं पर आपकी क्या है? नर्मदा घाटी परियोजना है। नर्मदा घाटी कैसी? एक भ्रंश घाटी है। क्या है? भ्रंश घाटी। भ्रंश घाटी का मतलब होता है बेटा कि वो ना एकदम पतले रास्ते से होकर नदी बहती है, उसे कहते हैं भ्रंश घाटी। ठीक है, तो ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न होगा, डॉक्टर मेधा पाटेकर का संबंध घनिष्ठ रूप से किससे है? तो किससे बताएंगे? नर्मदा बचाओ आंदोलन, यानी कि ऑप्शन सी सही हो जाएगा। अगर आपसे पूछेगा कि अगर चिपको आंदोलन संबंध पूछ लिया ना, तो क्या बताएंगे? ये चिपको आंदोलन का संबंध मैं पता नहीं कितनी बार आप लोगों को पढ़ा चुका हूं, इसी क्लास में बता रखा है, मैंने ही बता रखा है, तो आप लोग को जरूर आएगा। सुंदरलाल बहुगुणा। क्या? सुंदरलाल बहुगुणा, सुंदरलाल बहुगुणा। ठीक है, अगला प्रश्न होगा, अगला प्रश्न है, देश में सर्वाधिक वर्षा कहाँ होती है? तो देश में सर्वाधिक वर्षा कहाँ होती है? मासिनराम में। मासिनराम पड़ता कहाँ है साथियों? तो मेघालय में पड़ता है। उसके बाद भारत में सबसे कम वर्षा, भारत में सबसे कम वर्षा, भारत में सबसे कम वर्षा कहाँ होती है? तो भारत में सबसे कम वर्षा होती है लेह यानी कि लद्दाख में होती है, मतलब जम्मू कश्मीर में होती है। और अगर पूछा जाएगा कि देश में सर्वाधिक कहाँ होता है, तो मासिनराम मेघालय में। दोनों प्रश्नों को आप लोग याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, गोविंद सागर कृत्रिम जलाशय कहाँ पर है? तो ये है आपका कहाँ पर? रिहंद बांध। रिहंद बांध पर क्या बनाया गया है आपका? गोविंद सागर कृत्रिम जलाशय। तो ये कहाँ पड़ता है आपका? ये पड़ता है आपका सोनभद्र उत्तर प्रदेश में। कहाँ पड़ता है? सोनभद्र उत्तर प्रदेश में पड़ता है। उसके बाद गोविंद सागर कृत्रिम जलाशय जो है ना, ये क्या है? भारत, ये क्या है? सबसे बड़ा, सबसे बड़ा कृत्रिम जलाशय है, सबसे बड़ा कृत्रिम जलाशय है। कौन सा? गोविंद सागर गोविंद पंत सागर कृत्रिम झील कहाँ पड़ता है? ये पड़ता है आपके मिर्जापुर या फिर कह सकते हैं सोनभद्र वाले इलाके में, रिहंद नदी पर स्थित है। अगर आपसे पूछेगा भारत का सबसे बड़ा बांध, भारत का सबसे बड़ा बांध, भारत का सबसे बड़ा बांध, सबसे बड़ा बांध क्या हो जाएगा? बड़ा बांध हीराकुंड बांध हो जाएगा। क्या हो जाएगा? हीराकुंड बांध हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन? ये भाखड़ा नांगल हो जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएगा। ठीक है, तो इस प्रश्न का जो ऑप्शन होगा ऑप्शन ए सही होगा। अगला है भारत में सबसे बड़ा मानव निर्मित जलाशय। ये लीजिए, मैंने आपको बताया ना, अभी जब मैं एक प्रश्न से ना चार प्रश्न को बताता हूँ, चार विकल्पों को बताता हूँ बेटा, इससे क्या होता है, प्रश्न आगे भी आपका सॉल्व हो गया। देखिए भारत में सबसे बड़ा मानव निर्मित जलाशय अभी तो बताया मैंने, कौन सा? गोविंद वल्लभ पंत सागर, यही तो है, यही है। ऑप्शन सी आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। कहाँ पड़ता है? सोनभद्र में। अगला प्रश्न है जोग प्रपात किस नदी पर है? जोग प्रपात कहाँ पर पड़ता है? शरावती नदी पर है। ऑप्शन बी सही होगा। कहाँ पड़ता है ये? कर्नाटक में है। ठीक है, कर्नाटक में है। तो आपसे पूछेगा ना कि भारत का सबसे बड़ा सबसे बड़ा प्रपात, भारत का सबसे बड़ा प्रपात, भारत का सबसे बड़ा जलप्रपात, सबसे सबसे ऊंचा जलप्रपात, जलप्रपात क्या हो जाएगा? जोग हो जाएगा। पड़ता कहाँ है? कर्नाटक में। ऑप्शन जो है बी इसका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, अगला है प्रथम राष्ट्रीय जल नीति कब लागू की गई थी? उन्नीस सौ अस्सी, पचासी, सतासी, तिरानवे। तो आपके लिए बताइए इस प्रश्न का जो सही जवाब हो जाएगा ना वो क्या हो जाएगा? प्रथम जल नीति कब घोषित की गई? सितंबर उन्नीस सौ सतासी में। ऑप्शन सी इसका सही होगा। अगला प्रश्न है निम्न में से कौन सा जानवर केवल भारत में ही पाया जाता है? तो घड़ियाल जो होता है बेटा ये भारत में पाया जाता है। ऑप्शन ए सही होगा। अगला प्रश्न है भारत में 2001 में कितने प्रतिशत भौगोलिक क्षेत्र में वन का विस्तार हुआ था? पच्चीस, उन्नीस दशमलव सात दो सात, बीस या बीस दशमलव छः जीरो। देखिए कितना अच्छा प्रश्न है। तो क्या हो जाएगा? बीस दशमलव छः जीरो, यानी कि ऑप्शन डी आपका सही होगा। अगला प्रश्न है एफ ए ओ की वानिकी रिपोर्ट के अनुसार उन्नीस सौ अड़तालीस ईस्वी में विश्व में कितने हेक्टेयर भूमि का विस्तार हुआ था? छः, चार, आठ या फिर पाँच अरब हेक्टेयर। तो कितने अरब हेक्टेयर का विस्तार हुआ था? तो छः अरब हेक्टेयर का विस्तार हुआ था। ऑप्शन ए आपका सही होगा। अगला प्रश्न है वन संरक्षण एवं प्रबंधन की दृष्टि से वनों को कितने भागों में बांटा जाता है? तो वनों को बांटा जाता है चार भागों में। ऑप्शन ए आपका क्या हो जाएगा? सही होगा। अगला प्रश्न है भारत का कान्हा राष्ट्रीय पार्क प्रसिद्ध है किसके लिए? बाघ के लिए। और कान्हा पड़ता कहाँ है? मध्य प्रदेश में पड़ता है, इसको आप लोग याद रखिएगा। अगला प्रश्न है निम्न राज्यों में से किसमें सर्वाधिक वन क्षेत्र है? तो मध्य प्रदेश में वन क्षेत्र सर्वाधिक है बेटा। ऑप्शन ए आपका बिल्कुल सही होगा। अगला प्रश्न है सुंदरवन कहाँ पर है? सुंदरवन जो है पश्चिम बंगाल में है। विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा, विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा, विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा कहाँ है? ये सुंदरवन का डेल्टा है। क्या है? सुंदरवन का डेल्टा। सुंदरवन का डेल्टा कहाँ पड़ता है? पश्चिम बंगाल में पड़ता है, पश्चिम बंगाल में। तो ऑप्शन बी इसका बेटा सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, आयुर्वेद का जनक किसे कहा जाता है? चरक को कहा जाता है। चरक यानी कि ऑप्शन बी आपका क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। आयुर्वेद का जनक किसे कहा जाता है? चरक को। योग का जनक किसे माना जाता है? योगवाद का जनक, योगवाद का जनक किसे माना जाता है? तो योगवाद का जनक माना जाता है किसे? तो पतंजलि को माना जाता है। ठीक है, आप लोगों को समझ में आ गया होगा ना। तो इस अगर अभी तक क्लास पसंद आ रही हो ना तो एक बार क्लास को लाइक भी शेयर करो। ठीक है, अगला प्रश्न है, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की आबादी कितनी थी? कितनी थी? 121 करोड़ थी। ऑप्शन बी सही होगा। अगला प्रश्न है, नेपाल के साथ भारत के किस राज्य की सबसे लंबी सीमा है? तो नेपाल के साथ भारत के किस राज्य की सबसे लंबी सीमा है? तो बिहार, अपने बिहार राज्य की सीमा सबसे लंबी है। ठीक है, और नेपाल के साथ सबसे लंबी सीमा कौन साझा करता है? हमारा बिहार करता है। आपको पता है ना, हमारे बिहार के लोग ज़्यादातर क्या होता है, देखिए पेट्रोल भराने भी नेपाल चले जाते हैं, विदेशों में पेट्रोल भराने के लिए जाते हैं ना, तो ये इसको भी याद रखिएगा बिहार। अगला प्रश्न है, नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है साथियों? ये उत्तराखंड में पड़ता है। ऑप्शन बी आपका सही होगा। अगला प्रश्न है, गिर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? गिर राष्ट्रीय उद्यान गिर से गुजरात, गा से गुजरात, कहाँ पड़ता है? गुजरात। एशियाई शेरों के लिए, एशियाई शेरों के लिए कौन सा राष्ट्र, कौन सा राष्ट्रीय उद्यान फेमस है? तो गिर राष्ट्रीय उद्यान, एशियाई शेरों के लिए। अगला प्रश्न है, टैक्सोल क्या होता है? तो टैक्सोल जो है ना, कैंसर की एक क्या होती है? दवा होती है। कैंसर के इलाज में किसकी दवा प्रयोग किया जाता है? टैक्सोल का प्रयोग किया जाता है। और उसके बाद मलेरिया में किसका प्रयोग किया जाता है? सिनकोना की छाल का, सिनकोना की छाल का, सिनकोना की छाल का, सिनकोना की छाल से ना जो ये कुनैन की दवा बनाई जाती है, कुनैन, कुनैन की दवा बनाई जाती है ना, आपसे पूछता है कुनैन की दवा किससे बनाई जाती है? सिनकोना की छाल से। और उसका प्रयोग किसमें किया जाता है? मलेरिया के इलाज में किया जाता है। अगला प्रश्न है, पेरियार राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? पेरियार कहाँ पर है साथियों? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है आपके सामने, कहाँ पड़ता है? केरल में। ऑप्शन सी इसका सही होगा। अगला प्रश्न है, वनों के क्षेत्रीय विस्तार में भारत का कौन सा स्थान है? पांचवां, दसवां, सातवां या फिर बारहवां? तो बताइए इस प्रश्न में कौन सा सही हो जाएगा? भारत का जो है ना वो कौन सा स्थान है? दसवां स्थान है, इसको आप लोग याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, टाइगर परियोजना की शुरुआत कब हुई थी? तो देखिए 1973 में क्या हुआ था, हमारा टाइगर परियोजना की शुरुआत हुई थी। ऑप्शन जो होगा ए आपका बिल्कुल सही होगा। अगला प्रश्न है, काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान क्या हो जाएगा? असम हो जाएगा। तो काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान जो है असम में, ये क्यों जाना जाता है? एक सींग वाले गेंडा के रूप में। एक सींग वाला गेंडा भारत में सिर्फ एक जगह पाया जाता है, कहाँ पर? काजीरंगा में। एक सींग वाला गेंडा कहाँ पाया जाता है? काजीरंगा में। देखिए अगला प्रश्न है, जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान साथियों कहाँ पर है? उत्तराखंड में है। भारत का पहला, भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान, भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान, भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान जो होता है वो कौन सा है? भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? उत्तराखंड में जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान, यानी कि ऑप्शन ए आपका बिल्कुल सही होगा। अगला प्रश्न होगा, भारत का सबसे छोटा जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र, जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र कौन सा हो जाएगा? डिब्रू सैखोवा हो जाएगा। कहाँ पड़ता है? असम में पड़ता है। ठीक है, ऑप्शन डी आपका बिल्कुल साथियों बिल्कुल सही होगा। अगर क्लास पसंद आ रही हो ना, क्लास को लाइक भी करो। ठीक है, अगला प्रश्न, अगला प्रश्न है क्यूनाइन का उपयोग लीजिए। मैंने बताया ना, जब एक प्रश्न से कई प्रश्नों का निचोड़ निकलता है तो वहां आपको उत्तर मिलता है मलेरिया। क्यूनाइन की दवा का प्रयोग किससे होता है, किसके में किया जाता है? मलेरिया के इलाज में किया जाता है। और ये होता क्या है? ये होता है आपकी सिनकोना की छाल से निकाला जाता है। अगला प्रश्न होगा कि सीमेंट उद्योग का सबसे प्रमुख कच्चा माल क्या है साथियों? तो क्या है? चूना पत्थर। चूना पत्थर कहाँ पर होता है? आपके बिहार में सर्वाधिक पाया जाता है, तो ऑप्शन ए आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न होगा कि एक टन इस्पात बनाने में कितना मैगजीन का प्रयोग होता है? मैग्नीज का प्रयोग होता है दस किलोग्राम। कितने किलोग्राम का मैग्नीज, मैग्नीज का प्रयोग होता है? तो ये होता है दस किलोग्राम। कितना? दस किलोग्राम, ऑप्शन बी सही होगा। अगला प्रश्न है, एल्यूमिनियम बनाने के लिए किस खनिज की आवश्यकता होती है? मैग्नीज की। किसकी आवश्यकता होती है? एल्यूमिनियम के बनाने के लिए किसकी आवश्यकता होती है? तो एल्यूमिनियम को बनाने के लिए मैग्नीज की आवश्यकता होती है, ऑप्शन ए सही होगा। अगला प्रश्न है, भारत में किस खनिज का अभाव है साथियों? तो लेड का अभाव है, ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा। किसका अभाव है? लेड का। देखिए जल्दी जल्दी प्रश्नों को करने से ना आपके लिए एक चीज बचता है, समय की बचत होती है और प्रश्न ज्यादा से ज्यादा कवर भी हो जाते हैं। अगला प्रश्न होगा, पीतल किससे बनाया जाता है? पीतल बनाया जाता है तांबा और जस्ता से। किससे बनाया जाता है? ऑप्शन सी आपका क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। पीतल किससे बनाया? तांबा और जस्ता से। अगला प्रश्न होगा, किस खनिज को उद्योगों की जननी कहा जाता है? किस खनिज को उद्योगों की जननी कहा जाता है? तो लोहा को क्या कहा जाता है? उद्योगों की जननी कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि ये जो लोहा होता है ना, ये आ, किसी भी उद्योग की क्या होती है? एक नींव होती है। मतलब अगर आपके यहाँ ना, अगर कोई भी फैक्ट्री लगानी है, कोई भी इस्पात संयंत्र लगाना है, कोई भी मशीनरी लगानी, तो वो लोहे से बनी होती है। इसीलिए किसी भी उद्योग की जननी किसे कहा जाता है? ये कहा जाता है लोहे को। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सा लौह युक्त खनिज का उदाहरण है? लौह युक्त खनिज का उदाहरण कौन सा हो जाएगा? बॉक्साइट हो जाएगा, ऑप्शन आपका डी सही हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न होगा, निम्नलिखित खनिजों खनिजों में कोडरमा किससे संबंधित है? कोडरमा जो है ना, ये अभ्रक से संबंधित है। कोडरमा पड़ता कहाँ पर है? झारखंड। कहाँ पर? झारखंड। कोडरमा की खान से क्या पाया जाता है? अभ्रक पाया जाता है। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, लौह अयस्क क्या है? लौह अयस्क क्या है? नवीकरणीय, अनवीकरणीय, जैव या फिर मानवकृत? तो आपको पता है कि लौह अयस्क क्या है आपका? ये है नवीकरणीय। क्या है? नवीकरणीय संसाधन है। अगला प्रश्न है, भारत का सबसे बड़ा लौह अयस्क उत्पादक राज्य कौन सा है? तो हमारा कर्नाटक है सबसे बड़ा लौह इस्पात, लौह उत्पादक, लौह उत्पादक लौह उत्पादक राज्य। झारखंड क्या है? सबसे ज्यादा कोयले का उत्पादन करता है। क्या? कोयले का। उड़ीसा क्या करता है? सबसे ज्यादा बॉक्साइट का। क्या करता है? बॉक्साइट का उत्पादन। अगला प्रश्न होगा, सिंदरी किस उद्योग के लिए जाना जाता है? तो उर्वरक के लिए जाना जाता है, जाना जाता है। और सिंदरी कहाँ पड़ता है? झारखंड में पड़ता है। क्या? झारखंड में पड़ता है। ठीक है, अगला प्रश्न होगा, बॉक्साइट का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य, तो क्या हो जाएगा आपका? उड़ीसा हो जाएगा। बेटा यही होता है, देखिए मैंने अभी पिछले प्रश्न में बताया, वही प्रश्न आपको सामने से मिल गया, तो आप लोग याद रखिएगा, ऐसे प्रश्न आपको ना टकराने को देखते हैं, मिलते हैं परीक्षा में, तो आप लोगों को याद होना चाहिए। अगला प्रश्न होगा, क्या निम्न में से कार्बनिक खनिज कौन सा होगा? कोयला, अभ्रक, बॉक्साइट या फिर तांबा। कार्बनिक मतलब किसमें कालापन ज्यादा होता है, कार्बन जिसमें ज्यादा होता है तो होता है ये कोयले में। ऑप्शन ए आपका सही होगा। अगला प्रश्न होगा, निम्न में से कौन सा लौह अयस्क का एक प्रकार है? बिटुमिनस तो कोयले का प्रकार है। बिटुमिनस किसका प्रकार है? कोयले का। एंथ्रेसाइट भी कोयले का, एंथ्रेसाइट भी कोयले का। हेमेटाइट और मैग्नेटाइट जो होता है ये लोहे का प्रकार होता है, तो ऑप्शन सी आपका सही होगा। अगला प्रश्न क्या होगा, निम्न में से, निम्न में से उड़ीसा किस खनिज का सबसे बड़ा उत्पादक है? तो मैंने अभी बताया आपका मैंगनीज और बॉक्साइट दोनों का। देखिए मैंगनीज और बॉक्साइट दोनों कहाँ पर सर्वाधिक पाए जाते हैं? तो ये उड़ीसा में पाए जाते हैं, आप लोग याद रखिएगा इसको। अगला प्रश्न है, भारत का पहला सीमेंट संयंत्र जो है कहाँ लगाया गया था? 1904 में लगाया गया था, चेन्नई में लगाया गया था साथियों। ऑप्शन बी आपका ऑप्शन डी जो होगा वो बिल्कुल सही हो जाएगा, याद रखिएगा। अगर देखिए अभी तक आपको क्लास पसंद आ रही है साथियों तो क्लास को लाइक भी जरूर करिए और अच्छे अच्छे कमेंट करिए कि यस सर हमें क्लास में मजा आया और हमारे लिए आज की क्लास जो थी बहुत इंपॉर्टेंट थी। अगला प्रश्न है, भारत का बर्मिंघम, भारत का बर्मिंघम शहर बर्मिंघम पड़ता कहाँ है? ब्रिटेन में पड़ता है। और भारत का बर्मिंघम किसे कहा जाता है? तो इसे किसे कहा जाता है आपका? तो ये कहा जाता है आपका जमशेदपुर को। किसे? जमशेदपुर को। ऑप्शन बी जो है आपका बिल्कुल सही होगा। अगला प्रश्न है, ऊर्जा के मुख्य स्रोत कौन सा है? कोयला है, पेट्रोलियम है, विद्युत भी है और ये सभी हो जाएगा। ऑप्शन डी आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। ये क्या होते हैं आपके ऊर्जा के मुख्य स्रोत होते हैं। अगला प्रश्न है, भारत में सबसे पुराना तेल भंडार कहाँ पर है? तो असम के डिगबोई में जो है ना, असम के डिगबोई में भारत नहीं एशिया का सबसे पुराना, क्या? एशिया का सबसे पुराना तेल रिफाइनरी, सबसे पुराना तेल रिफाइनरी कहाँ पर है? तो ये है आपका डिगबोई में। बॉम्बे हाई कहाँ है आपको पता है, मुंबई में है। ठीक है, अब अगला प्रश्न होगा, झारखंड के झरिया क्षेत्र में मुख्यतः क्या पाया जाता है? थोरियम, रेशा, कोयला या फिर सोना। तो झारखंड का जो झरिया है, सिंहभूमि है, यहाँ पर तो कोयला पाया जाता है। क्या पाया जाता है? कोयला पाया जाता है। किंतु आपको बताना है कि झारखंड का वह कौन सा क्षेत्र है जहां पर यूरेनियम पाया जाता है। बेटा आपके लिए ना ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसको आप लोग याद रखिएगा।
अगला प्रश्न होगा, प्राथमिक ऊर्जा का उदाहरण कौन सा नहीं है? तो कोयला, विद्युत, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस। प्राथमिक ऊर्जा का उदाहरण नहीं है, मतलब प्राथमिक ऊर्जा कौन सा नहीं है आपका? विद्युत जो है ना, ये प्राथमिक ऊर्जा नहीं है। अगला प्रश्न है, भारत का प्रथम तेल शोधक कारखाना कौन सा था? तो असम के डिगबोई में, ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न होगा, भारत में कोयले का सर्वप्रमुख उत्पादक राज्य कौन सा है? तो आपका झारखंड है। भारत में सबसे ज्यादा कोयला कहाँ पर पाया जाता है? आपके अपने झारखंड में पाया जाता है। अगला प्रश्न होगा, अगला है हीराकुंड बांध कहाँ पर है? तो हीराकुंड बांध ऊंचे लोगों की पहचान है, तो ये कहाँ पर है? उड़ीसा में है। कहाँ पर है? उड़ीसा में है। तो ये हीरा होता किसके पास है? महालोगों, महान लोगों के पास। महान लोगों के मतलब हीराकुंड बांध जो है महानदी पर है। ठीक है, कहाँ पर? हीराकुंड बांध महानदी पर बनाया गया है। अगला प्रश्न होगा, तारापुर ऊर्जा केंद्र कहाँ पर है? तारापुर भारत का प्रथम परमाणु ऊर्जा केंद्र कौन सा है? तारापुर। और ये कहाँ पर है? महाराष्ट्र में है। ऑप्शन डी आपका बिल्कुल सही हो जाएगा बच्चा। अगला प्रश्न है, अगला प्राकृतिक गैस किसके साथ पाई जाती है? तो प्राकृतिक गैस जो है ना वो खनिज तेल के साथ। जब खनिज तेलों की रिफाइनरी को प्रयोग किया जाता है उसी में से आपकी प्राकृतिक गैसें भी निकलती हैं। जैसे मीथेन क्या है आपकी एक प्राकृतिक गैस है जिसका सूत्र होता है सी एच फोर, है ना। अगला प्रश्न होगा, अगला है सबसे घटिया कोयला क्या है? तो आपको पता ना, सबसे उच्च किस्म का कोयला, सबसे उच्च किस्म का कोयला, उच्च किस्म का कोयला क्या है? एंथ्रेसाइट। और सबसे निम्न कोटि का, सबसे निम्न कोटि का कोयला क्या है? सबसे निम्न कोटि का कोयला पीट है। तो एंथ्रेसाइट आपका ऑप्शन ए सही होगा। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा जीवाश्म ईंधन नहीं है? जीवाश्म ईंधन है मतलब जिसके साथ जीवाश्म निकलते हैं। क्या होता है? कोयला, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस सभी, तो आपको पता है इन सभी के साथ, इनमें सभी में जीवों का अंश होता है, मतलब ये जीवों के अंश से ही बनते हैं, इसलिए क्या होता है, इसे जीवाश्म ईंधन कहा जाता है। अगला प्रश्न होगा, अगला प्रश्न है, भारत में प्रथम जल विद्युत संयंत्र की स्थापना, जल विद्युत संयंत्र कौन सा है? कहाँ है? शिव समुद्रम में है। क्या है? शिव समुद्रम। क्या है पहला? भारत का प्रथम कह रहा साथियों, गलत हो गया। शिव समुद्र तो आपका कर्नाटक में है। कहाँ पर है? कर्नाटक में है। शिव समुद्रम कहाँ पर है? कर्नाटक में है। तो दार्जिलिंग जो है ना, ये दार्जिलिंग, ये भारत का प्रथम जल विद्युत संयंत्र है। कहाँ पड़ता है दार्जिलिंग? पश्चिम बंगाल में पड़ता है। ठीक है, ऑप्शन जो होगा सी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न होगा, भारत में देखिए इसमें याद रखिएगा शिव समुद्र कहाँ पड़ता है? कर्नाटक में पड़ता है। ठीक है, कर्नाटक में शिव समुद्रम कावेरी नदी पर है, कावेरी नदी पर है और कर्नाटक में है। अगला प्रश्न है, भारत में मुख्यतः किस प्रकार का कोयला पाया जाता है? तो बिटुमिनस कोयला जो होता है यही पाया जाता है भारत में सर्वाधिक। देखिए एंथ्रेसाइट सबसे उच्च किस्म का, सबसे निम्न कोटि का पीट, अब भारत में सबसे ज्यादा पाया जाता है बिटुमिनस कोयला। अगला प्रश्न होगा, अगला है भारत की प्राचीनतम कोयला की खान कौन सी है? सबसे पुरानी खान कौन सी है? आपके अपने बिहार में, ये आपके पश्चिम बंगाल में पड़ती है क्या? रानीगंज। क्या पश्चिम बंगाल में पड़ता है रानीगंज? यही क्या है, सबसे प्राचीनतम कोयले की खान है। ऑप्शन ए सही हो जाएगा इसका। अगला प्रश्न है, नागार्जुन सागर बांध किस नदी पर बना है? तो कृष्णा। देखिए नागार्जुन किस नदी पर है? कृष्णा नदी पर है। अर्जुन, नाग और कृष्णा का संबंध है। ऑप्शन ए हो जाएगा। कहाँ पर पड़ता है? आंध्र प्रदेश में। नागार्जुन कृष्णा सागर बांध कहाँ है? आंध्र प्रदेश। अगला प्रश्न है, कृष्णा राज सागर बांध किस नदी पर बना है? तो कृष्णा राज सागर बांध किस नदी पर बना है? तो ये बना है आपका कावेरी नदी पर। किसमें? कावेरी नदी, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, कैगा परमाणु विद्युत गृह किस राज्य में है? का से कैगा, का से कर्नाटक, ऑप्शन सी आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। ऑप्शन सी, का से कैगा, का से कर्नाटक। कैगा परमाणु विद्युत केंद्र कहाँ पर पड़ता है? कर्नाटक में पड़ता है। ठीक है साथियों, अगला प्रश्न देखते हैं, भारत के किस स्थान पर पहला परमाणु केंद्र स्थापित किया गया था? तो तारापुर में जो है, महाराष्ट्र में जो था, भारत का पहला परमाणु ऊर्जा केंद्र स्थापित किया गया था। कलपक्कम कहाँ पड़ता है? नरोरा कहाँ पड़ता है आपका? नरोरा पड़ता है आपका उत्तर प्रदेश में। राणा प्रताप सागर बांध कहाँ पड़ता है? राजस्थान में। और कलकप कलपक्कम कहाँ पड़ता है? कर्नाटक में पड़ता है। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं, यूरेनियम का प्रमुख उत्पादक राज्य कौन सा है? यूरेनियम जो होता है ना, सबसे ज्यादा आपको मिलता है जादूगोड़ा। जादूगोड़ा की खान झारखंड में साथियों, ऑप्शन डी आपका बिल्कुल सही होगा। अगला प्रश्न है, किस राज्य में खनिज तेल का विशाल भंडार है? असम, राजस्थान, बिहार, तमिलनाडु। तो कहाँ पर सर्वाधिक खनिज तेल का भंडार पाया जाता है? आपके असम में पाया जाता है। ऑप्शन ए आपका बिल्कुल सही होगा। ठीक है, असम। अगला प्रश्न होगा, भाखड़ा नांगल बांध परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो भाखड़ा नांगल बांध परियोजना किस नदी पर है? सतलज में है। कहाँ पर है ये? पंजाब में है, पंजाब राज्य में। ऑप्शन सी आपका सही होगा। अगला प्रश्न है, सर्वोत्तम कोयले का प्रकार कौन सा होता है साथियों? तो एंथ्रेसाइट होता है। ऑप्शन ए आपका बिल्कुल सही होगा। अगला प्रश्न होगा, भारत के किस राज्य में सौर ऊर्जा के विकास की सर्वाधिक संभावनाएं हैं? तो ये है आपके राजस्थान में। सौर ऊर्जा के विकास की सर्वाधिक संभावनाएं कहाँ मिलती हैं आपको देखने को? राजस्थान राज्य में। ठीक है, तो आपको आई होप ये प्रश्न समझ में आ रहे होंगे। ये आपकी परीक्षा की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण है। आप जब परीक्षा में बैठने जाओगे साथियों तो वहाँ भी देखोगे ना कि ऐसे ही प्रश्न आपको देखने को मिल रहे हैं जो कि आपके लिए ना बहुत ही खतरनाक, बहुत ही अच्छे साबित होने वाले हैं, ताकि आप परीक्षा में ना ज़्यादा से ज़्यादा नंबर ला सकें। तो अगर आपको क्लास पसंद आ रही हो तो एक लाइक तो बनता है बॉस, लाइक करो क्लास को और अच्छे अच्छे कमेंट भी करिए कि हमें क्लास में अच्छा लगता है। अगला प्रश्न होगा, सोपानी कृषि किस राज्य में प्रचलित है? तो ये उत्तराखंड में, ऑप्शन डी सही होगा। अगला प्रश्न है, चावल किस प्रकार की जलवायु का पौधा है? तो उष्ण और आर्द्र है, ऑप्शन सी सही होगा इसका। अगला प्रश्न है, चावल क्या है साथियों? चावल देखिए क्या है, रबी की फसल होती है और खरीफ की फसल, रबी और खरीफ और जायद की फसल होती है, ये तीन प्रकार की फसलें पाई जाती हैं। तो देखिए रबी की फसल मतलब जो सर्दियों में होती है, क्योंकि रबी, रबी का मतलब होता है सूर्य, तो सूर्य की आवश्यकता हमें कब होती है? सर्दी के मौसम में होती है। तो सर्दी में क्या होता है? गेहूं, जौ, चना, सरसों, ये सब क्या होता है? गेहूं, जौ, चना, सरसों, ये सब क्या होता है साथियों? ये सब होता है क्या? रबी की फसल। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? चावल है, तो चावल किसकी हो जाएगी? खरीफ की फसल हो जाएगी, ऑप्शन ए हो जाएगा। आपको बातें मेरी समझ में आ रही है कि नहीं? क्योंकि मैं चाह रहा हूं कि आपके लिए समय की बचत करूं और आपका समय का नुकसान ना हो साथियों ना, इसीलिए आज की क्लास हम लोग थोड़ा सा जल्दी से चल रहे हैं, क्लास को समझने की कोशिश करिएगा बस, ठीक है। अगला प्रश्न है, अगला है दाल किस पौष्टिक अंश का स्रोत है। देखिए मैंने कई बार बच्चों को देखा ना, वो डबल एक्स या फिर वन पॉइंट फाइव एक्स करके देखते हैं। आज अगर वन पॉइंट फाइव एक्स करके देखेंगे तो उनको मेरी बात ही नहीं समझ में आएगी, क्योंकि आज गुरु जी खुद डबल रफ्तार पकड़े हुए हैं। ठीक है, तो दाल जो होता है ना वो किसका होता है, प्रोटीन का स्रोत होता है। सर्वाधिक कार्बोहाइड्रेट किसमें पाया जाता है, तो आलू में पाया जाता है सर्वाधिक कार्बोहाइड्रेट, तो प्रोटीन हो जाएगा। अगला प्रश्न है रबी की फसल किन महीनों में बोई जाती है, तो ठंडियों के पहले अक्टूबर नवंबर में बोई जाती है और उसके बाद मार्च अप्रैल में काट लिया जाता है। ऑप्शन सी सही होगा। अगला प्रश्न है निम्न में से कौन सा व्यावसायिक फसल नहीं है। व्यावसायिक फसल का मतलब ये होता है ना कि व्यावसायिक फसल का मतलब होता है जिसका उद्देश्य ना पैसे कमाना होता है, खाना मतलब नहीं होता, पैसे कमाना होता है, वो क्या होता है व्यावसायिक फसल। तो गन्ना, जूट, तंबाकू, गेहूं, तो जो होता है ना व्यावसायिक फसल नहीं है, नहीं है, यही प्रश्न में गलती होती है, नहीं है। तो गन्ना तो है, जूट भी है, तंबाकू भी है, गेहूं को खाया जाता है, हम लोग खाते हैं, मतलब इसका प्रमुख जो उद्देश्य होता है, ज़्यादा से ज़्यादा आबादी का प्रमुख उद्देश्य होता है अपने पेट की पूजा करना, पेट का पालन करना, इसीलिए इसको व्यावसायिक फसल में नहीं जोड़ा जाता है। अगला प्रश्न होगा निम्नलिखित में से कौन सी रबी की फसल है, तो गेहूं जो होता है ना सर्दियों में बोया जाता है ना, तो रबी की फसल क्या हो जाएगा आपका, गेहूं हो जाएगा। अगला प्रश्न है ऑपरेशन फ्लड क्या है, मतलब दुग्ध क्रांति किससे संबंधित है, डेयरी के विकास से। ऑप्शन बी आपका साथियों सही हो जाएगा। अगला प्रश्न होगा, अगला है निम्न में से कौन सा रोपड़ फसल नहीं है जिसको रोपा नहीं जाता है, रबड़, गन्ना, धान, चाय। तो आपको पता ना ये रबड़ और ये सब मतलब ये डायरेक्ट पेड़ लगाए जाते हैं, डायरेक्ट पेड़ लगाए जाते हैं। क्या होता है धान को जो होता है ना, धान को हम लोग पहले बोते हैं उसके बाद लगाया जाता है, तो धान ऑप्शन सी सही होगा आपका। अगला प्रश्न है निम्न में से किसकी खेती नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करती है, मतलब अगर खेतों को नाइट्रोजन की आवश्यकता होगी तो किसकी खेती की जाती है, तो वो किया जाता है आपका दलहन। मतलब अगर कोई देखिए रबी और खरीफ के फसल के बीच में एक दलहनी फसल लगा देते हैं तो उसमें क्या होता है, खेती में अधिक विस्तार होता है, अधिक विकास होता है और अच्छी खेती होती है। तो किसका, नाइट्रोजन के स्थिरीकरण के लिए हम दलहन का फसल का उपयोग करते हैं। अगला प्रश्न है, अगला नवीन जलोढ़ मृदा का अन्य नाम क्या है? नवीन नई जो मिट्टी, देखिए जलोढ़ मिट्टी दो प्रकार की होती है, एक खादर एक बांगर। जो नई होती है उसे कहते हैं खादर और जो पुरानी होती है उसे कहते हैं बांगर। अगला प्रश्न है वर्षा ऋतु में बोई जाने वाली फसल कौन सी है? तो वर्षा ऋतु में कौन सी फसल बोई जाती है? जायद। यही होती है, जून और जुलाई का समय वर्षा का होता है और इसी समय फसल बोई जाती है आपकी जायद की फसल। अगला प्रश्न होगा कि निम्न में से कौन सी दलहनी फसल वायुमंडलीय नाइट्रोजनीकरण का स्थिरीकरण नहीं करती है? नहीं करती है कौन सी? तो चना भी करती है, दाल है ना, मूंग भी दाल है, मटर भी दाल है, इससे तो नाइट्रोजन होता ही है, किंतु ये जो राजमा है ना, ये राजमा जो होता है ये नाइट्रोजन का स्थिरीकरण नहीं करता है। अगला प्रश्न होगा निम्न में से पुरानी जलोढ़ मिट्टी कौन सी है? निम्न में से पुरानी जलोढ़ मिट्टी कौन सी है? अगर नई को खादर कहते हैं तो पुरानी को बांगर कहते हैं। अगला प्रश्न होगा, अगला है निम्न में से कौन सा उद्योग चूना पत्थर उद्योग को कच्चे माल के रूप में, मतलब चूना पत्थर का उपयोग जो है कच्चे माल के रूप में किस उद्योग में किया जाता है? तो किया जाता है आपका सीमेंट उद्योग में। किसमें? सीमेंट उद्योग का प्रमुख कच्चा माल होता है आपका क्या होता है? आपका चूना पत्थर। सर्वाधिक चूना पत्थर साथियों पाया जाता है आपके अपने बिहार में।
अगला प्रश्न है, कौन उद्योग कृषि पर आधारित नहीं, कृषि पर आधारित उद्योग कौन सा नहीं होता है? सूती वस्त्र उद्योग है, सीमेंट उद्योग है, चीनी उद्योग है, एक जूट उद्योग है। तो ये जो सीमेंट उद्योग है ना, ये कृषि पर आधारित आपका नहीं होता है। अगला प्रश्न है, Tata steel and iron company, जिसको बोलते हैं टिस्को, क्या बोलते हो? टिस्को। टिस्को की स्थापना कब हुई थी? 1907 में हुई थी, जमशेदपुर में हुई थी। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न होगा, नेपा नगर प्रसिद्ध किसके लिए है? तो नेपा नगर अखबारी कागज के लिए प्रसिद्ध है। नेपा नगर पड़ता कहाँ है? आपके मध्य प्रदेश में पड़ता है, इसको याद रखिएगा। ऑप्शन सी साथियों आपका बिल्कुल सही होगा। अगला प्रश्न होगा, निम्न में से कौन सा छोटे पैमाने का उद्योग है? तो जो खिलौना उद्योग होता है ना, खिलौना उद्योग या एक छोटे पैमाने का कुटीर उद्योग की श्रेणी में आता है, क्योंकि इसको आप घर से भी बना सकते हैं। अगला प्रश्न होता है, राउरकेला इस्पात उद्योग कहाँ पर? राउरकेला, राउरकेला पड़ता कहाँ पर है? उड़ीसा में पड़ता है साथियों। तो कौन सा उद्योग है? उड़ीसा, मतलब ऑप्शन ए सही होगा। अगला प्रश्न है, भारत का प्रथम लौह इस्पात उत्पादक संयंत्र, प्रथम लौह इस्पात यानी कि क्या था? टिस्को था, भारतीय लौह और इस्पात कंपनी, मतलब कौन सा था? टाटा लौह और इस्पात कंपनी, इसे बोलते हैं टिस्को। क्या? टिस्को। ये जो ऑप्शन है ना आपका, ये वाला ऑप्शन बिल्कुल गलत है। टिस्को हो जाएगा, स्थापना मैंने आपको बताया था, टिस्को हो जाएगा, स्थापना 1907 में जमशेद जी टाटा ने इसको किया था। ऑप्शन जो हो जाएगा सी सही होगा। अगला प्रश्न है, बोकारो इस्पात संयंत्र किस देश के सहयोग से खोला गया था? तो देखिए बोकारो है ना, बोकारो संयुक्त राष्ट्र, देखिए बोकारो को किस देश के सहयोग से खोला गया था? बोकारो, देखिए तीन है, द्वितीय पंचवर्षीय योजना में तीन इस्पात संयंत्र लगाए गए थे। कौन सा? एक तो था आपका बोकारो था, दूसरा कौन सा था? भिलाई था, तीसरा कौन था? दुर्गापुर, भिलाई और दुर्गापुर था। ये तीन इस्पात संयंत्र लगाए गए थे आपके द्वितीय पंचवर्षीय योजना में, बोकारो रूस के या सोवियत संघ के सहयोग से, और ये दोनों ब्रिटेन के सहयोग से। किसके? ब्रिटेन के सहयोग से। तो साथियों इसको याद रखिएगा, क्या हो जाएगा? रूस, यानी कि ऑप्शन सी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न होगा, निम्नलिखित उद्योगों में से कौन सा सार्वजनिक क्षेत्र से संबंधित, सार्वजनिक क्षेत्र से संबंधित नहीं है? तो मतलब कौन सी सरकारी कंपनी नहीं है? क्या कह रहा है? सरकारी कंपनी है। क्या है सरकारी कंपनी? तो देखिए जो बोकारो लौह इस्पात संयंत्र है ना, मैंने बताया द्वितीय पंचवर्षीय योजना में सरकार के द्वारा चलाया गया था, तो ये क्या था आपका? बोकारो स्टील, बोकारो लौह इस्पात उद्योग। अगला है सिंदरी किस उद्योग के लिए जाना जाता है? सिंदरी झारखंड में पड़ता है, उर्वरक उद्योग के लिए जाना जाता है। ऑप्शन बी आपका सही होगा। अगला प्रश्न है, सिलिकॉन शहर के नाम से कौन सा प्रसिद्ध है? सिलिकॉन शहर, सिलिकॉन वैली, सिलिकॉन वैली या सिलिकॉन शहर के नाम से बेंगलुरु को बनाया जाता है। भारत का बेंगलुरु शहर, बेंगलुरु पड़ता किस राज्य में है? कर्नाटक राज्य में। अगला प्रश्न है, विश्व का प्रथम पेपर मिल की स्थापना कहाँ पर हुई थी? तो हुआ था आपका जर्मनी में। पेपर मिल की स्थापना कहाँ हुआ था? विश्व की प्रथम पेपर मिल की स्थापना जर्मनी में हुई थी। ऑप्शन ए आपका सही है। अगला प्रश्न है, हुगली किस उद्योग का हुगली, हुगली पड़ता है पश्चिम बंगाल में, किस औद्योगिक प्रदेश का केंद्र है? तो कोलकाता और हावड़ा का क्या है ये औद्योगिक प्रदेश का केंद्र है। ऑप्शन डी साथियों सही है। अगर आपको क्लास को पसंद आ रहा है, मजा आ रही है क्लास में साथियों, तो क्लास को एक बार लाइक कर दो, अच्छे से कमेंट कर दो कि बताओ मजा आ गई सर क्लास में। अगला प्रश्न देखते हैं, ब्रिटेन के सहयोग से कहाँ लौह के इस्पात संयंत्र खोला गया था, उद्योग खोला गया था? ब्रिटेन के सहयोग से अभी बता दिया मैंने, क्या था आपका? दुर्गापुर ना, ऑप्शन डी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, भारत में प्रथम सूती वस्त्र उद्योग, सूती वस्त्र उद्योग देखिए सूती वस्त्र उद्योग कहाँ लगाया गया था आपके? मुंबई में लगाया गया था। जूट उद्योग कहाँ लगाया गया था? तो जूट उद्योग कहाँ लगाया गया था? कोलकाता में। सीमेंट उद्योग कहाँ लगाया गया था भारत का पहला? तो ये चेन्नई में लगाया गया था। तो इसको आप लोग याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, बिहार की पहली रेल लाइन, तो देखिए भारत में पहली रेल लाइन तो अठारह सौ तिरपन, अठारह सौ तिरपन, अगर बिहार में पूछेगा तो सात वर्ष जोड़ दीजिए, तो 1860 में क्या हुआ था? बिहार में चलाई गई थी रेल लाइनें। तो ये किस कंपनी के द्वारा? ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा। ऑप्शन बी सही होगा। अगला प्रश्न है, पक्की सड़कों की लंबाई की दृष्टि से प्रथम स्थान पर कौन सा राज्य है? तो पक्की सड़कें सर्वाधिक महाराष्ट्र में है। ऑप्शन बी आपका क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही हो जाएगा ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है, नागपुर सड़क सड़क योजना के तहत सड़कों को कितने भागों में बांटा गया है? तो नागपुर सड़क योजना के तहत सड़कों को चार भागों में बांटा गया है। अगला प्रश्न है, भारतीय अंतर्देशीय जलमार्ग प्राधिकरण का गठन कब किया गया था? अंतर्देशीय जलमार्ग प्राधिकरण का गठन किया गया था आपका 1986 में। ऑप्शन ए आपका बिल्कुल सही होगा। अगला प्रश्न है, परिवहन के साधनों में सबसे सस्ता परिवहन का साधन कौन सा? सबसे सस्ता जो होता है ना वो आपका जल परिवहन होता है साथियों, यानी कि जल परिवहन जो होता है सबसे सस्ता और वायु परिवहन सबसे महंगा होता है। अगला प्रश्न होगा, अगला है मेट्रो रेल सेवा उपलब्ध कहाँ पर? मेट्रो रेल सेवा उपलब्ध है आपके दिल्ली में उपलब्ध है। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा महामार्ग भारत का सबसे लंबा महामार्ग है? तो एन एच सेवन है। कहाँ से कहाँ तक? वाराणसी से कन्याकुमारी तक, वाराणसी से कन्याकुमारी तक। ये आपका क्या है? एन एच सेवन है। भारत का सबसे लंबा नेशनल हाईवे कौन सा माना जाता है? एन एच सेवन को माना जाता है। अगला प्रश्न है, भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह कौन सा है? तो मुंबई बंदरगाह भारत का सबसे बड़ा है। मुंबई में कुछ बंदरगाह हैं जैसे नाहवा शोवा बंदरगाह, नाहवा शोवा बंदरगाह, इसे ही क्या कहते हैं? जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह, जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह। ठीक है, तो आपका ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, स्वर्णिम चतुर्भुज योजना किससे संबंधित है? सड़क मार्ग से संबंधित है। और इसमें क्या आता है? दिल्ली, मुंबई, कलकत्ता और चेन्नई, ये चार महामार्ग महानगर महानगर आते हैं। अगला प्रश्न है, पूर्व मध्य रेलवे का मुख्यालय कहाँ पर है? जब भी आप मुख्यालयों को पढ़ते हैं ना तो हमेशा भारत के मैप से पढ़ना चाहिए। तो पूर्व का मतलब इधर है, मध्य का मतलब यहाँ पर है, यहाँ पड़ता है आपका हाजीपुर साथियों, क्या हो जाएगा? हाजीपुर हो जाएगा। ऑप्शन जो हो जाएगा सी सही हो जाएगा। पूर्व रेलवे का मुख्यालय क्या हो जाएगा? पूर्व सॉरी उत्तर रेलवे का मुख्यालय क्या हो जाएगा? तो उत्तर रेलवे का मुख्यालय हो जाएगा आपका नई दिल्ली। उत्तर रेलवे का मुख्यालय, पूर्व रेलवे का मुख्यालय कोलकाता, और उसके बाद मुंबई मध्य मध्य रेलवे का मुख्यालय मुंबई सीएसटी। ठीक है, अगला प्रश्न होगा, अगला है फाल्टा विशेष आर्थिक क्षेत्र कहाँ पर है? पश्चिम बंगाल में पड़ता है फाल्टा विशेष आर्थिक क्षेत्र, यानी कि ऑप्शन जो हो जाएगा सी सही हो जाएगा बेटा, पश्चिम बंगाल में। ये प्रश्न ना इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसको छाप लेना। पश्चिम बंगाल में आपका फाल्टा विशेष आर्थिक क्षेत्र पड़ता है। अगला प्रश्न होगा, एशिया का पहला निर्यात संवर्धन क्षेत्र कहाँ पड़ता है? निर्यात संवर्धन क्षेत्र पड़ता है भारत में। भारत का कौन सा क्षेत्र हो जाएगा आपका? गुजरात हो जाएगा। ठीक है, इसको याद रखिएगा, ऑप्शन ए सही होगा। अगला प्रश्न है, भारतीय डाक विभाग की स्थापना कब हुई थी? चौवन, नब्बे, बीस या फिर चौंतीस? तो अठारह सौ चौवन में क्या हुआ था? भारतीय डाक विभाग की स्थापना हुई थी। ऑप्शन बी बेटा आपका सही होगा। अगला प्रश्न है, डेक्कन ओडिसी रेलगाड़ी किस राज्य में चलती है? डेक्कन ओडिसी रेलगाड़ी चलती है आपके महाराष्ट्र राज्य में। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसको आप लोग याद रखिएगा। अगला प्रश्न होगा कि भारत का सबसे बड़ा रेलवे क्षेत्र कौन सा है? तो उत्तर रेलवे जो है ना, ये भारत का सबसे बड़ा रेलवे क्षेत्र है। उत्तर रेलवे क्षेत्र जो है भारत का सबसे सबसे बड़ा जो होता है क्या है? रेलवे क्षेत्र है। ठीक है, अगला प्रश्न होगा, निम्नलिखित में से कौन सा संचार सेवाओं का अंग नहीं है? अंग है संचार सेवा, समाचार पत्र, टेलीफोन, टेलीविजन, इनमें से सभी। ये सभी क्या है? एक संचार के माध्यम है। अगला प्रश्न होगा, अगला है इलाहाबाद में किस रेलवे जोन का मुख्यालय है? तो इलाहाबाद में ना उत्तर रेलवे का मुख्यालय नई दिल्ली, देख लीजिए, उत्तर रेलवे का मुख्यालय नई दिल्ली, उत्तर मध्य रेलवे का मुख्यालय इलाहाबाद, पूर्वी रेलवे का मुख्यालय पश्चिम बंगाल या फिर कोलकाता कहिए, कोलकाता, कोलकाता, और दक्षिण रेलवे का मुख्यालय चेन्नई। क्या? चेन्नई। तो इस प्रश्न का जो सही जवाब हो जाएगा उत्तर मध्य का हो जाएगा, ऑप्शन बी सही होगा। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या एक क्या है? राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या एक कहाँ से जाती है? इलाहाबाद से लेकर हल्दिया तक। ऑप्शन बी आपका क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, भारत का सबसे छोटा रेलवे क्षेत्र कौन सा है? तो जो पूर्व रेलवे पड़ता है ना, ये आपका क्या, सॉरी सॉरी उत्तर पूर्वी रेलवे, उत्तर पूर्वी रेलवे का मुख्यालय कहाँ पड़ता है? हाजीपुर में पड़ता है। ये जो है ना आपका, ये भारत का सबसे छोटा रेलवे क्षेत्र माना जाता है। कौन सा? आपका हाजीपुर का। अगला प्रश्न होगा, विश्व का प्राचीनतम साधन कौन सा है? तो विश्व का प्राचीनतम परिवहन, मतलब परिवहन का सबसे पुराना साधन कौन सा माना जाता है? क्या माना जाता है? घोड़ा तथा खच्चर। ये दो दोस्तों आपसे क्या हुआ था, पहले जब मानो ना पैदल चलता था, उसके बाद कुछ साधन का प्रयोग किया ना उसने, घोड़े और खच्चर का प्रयोग किया था। ठीक है, अगला प्रश्न होगा, अगला है मोरमू गांव बंदरगाह। मोरमू गांव, गांव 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 गांव, देखिए गांव से मतलब गोवा। ऑप्शन बी साथियों का बिल्कुल सही हो जाएगा, है ना।
अगला प्रश्न, कांडला विशेष आर्थिक क्षेत्र। देखिए कांडला कहाँ पड़ता है? गुजरात में। तो ये कांडला कहाँ पड़ जाएगा? कांडला विशेष आर्थिक क्षेत्र साथियों क्या हो जाएगा? गुजरात में। तो ये जो है ना आपका ये क्षेत्र भारत का, ये क्षेत्र जो होता पड़ता है, ये क्या पड़ता है आपका? कांडला पड़ता है। क्या? कांडला बंदरगाह। ठीक है, अगला प्रश्न है, एशिया का सबसे पुराना रेलवे वर्कशॉप कहाँ पड़ता है? पुराना जमालपुर। जमालपुर कहाँ पड़ता है? आपके अपने बिहार में पड़ता है। आपसे पूछेगा चितरंजन लोकोमोटिव कहाँ पर है? तो पश्चिम बंगाल में है। कहाँ? पश्चिम बंगाल में। तो ऑप्शन इसका सी सही होगा। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा राज्य रेल मार्ग से नहीं जुड़ा है? रेल मार्ग से कौन सा राज्य नहीं जुड़ा है साथियों? असम, नागालैंड, सिक्किम या फिर मेघालय। तो सिक्किम है ना, सिक्किम जो है आपका क्या है, रेल मार्ग से बिल्कुल नहीं जुड़ा है। एक सौ अठासी नंबर प्रश्न का ऑप्शन सी सही होगा। अगला प्रश्न है, उत्तर रेलवे का मुख्यालय कहाँ पर है? तो उत्तर रेलवे का मुख्यालय है आपका नई दिल्ली में। ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, ऑल इंडिया रेलवे रेडियो का नाम बदलकर कब किया गया? आकाशवाणी कब किया गया? तो उन्नीस सौ सत्तावन में क्या कर दिया गया था? आकाशवाणी, ऑल इंडिया रेडियो का नाम बदलकर आकाशवाणी कर दिया गया था। ठीक है, अगला प्रश्न है, भारत का प्रथम निर्यात संवर्धन क्षेत्र कहाँ स्थापित किया गया था? निर्यात संवर्धन क्षेत्र जो था ना वो कहाँ स्थापित किया गया था? तो कांडला में। कांडला कहाँ पड़ता है? गुजरात में पड़ता है। कहाँ पर? गुजरात में। ऑप्शन बी सही होगा। अगला प्रश्न है, पारादीप पत्तन किस राज्य में पड़ता है? पारादीप पत्तन कहाँ पर पड़ता है? आपके उड़ीसा में पड़ता है। ये क्या हो जाएगा आपका? बी सही हो जाएगा। आपसे पूछेगा विशाखापत्तनम कहाँ पड़ता है? आंध्र प्रदेश में पड़ता है। एन्नौर बंदरगाह तमिलनाडु में पड़ता है। पश्चिम बंगाल में कौन सा बंदरगाह? कोलकाता बंदरगाह पड़ता है। साथियों ये सब ना आपके लिए सारे प्रश्न इंपॉर्टेंट है, बातों को सुनकर ना दिमाग में नोट कर डालिए। मध्य रेलवे का मुख्यालय कहाँ पड़ता है? तो मुंबई में पड़ता है। कौन सा मुंबई में पड़ता है? मध्य रेलवे का मुख्यालय कहाँ है? मुंबई में। ठीक है, याद रखिएगा इसको। अगला प्रश्न है, कौन सा राष्ट्रीय जलमार्ग इलाहाबाद से हल्दिया तक को जोड़ता है? राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या एक जो होता है इलाहाबाद से हल्दिया तक को जोड़ता है। अगला प्रश्न है, एन्नौर बंदरगाह कहाँ स्थित है? एन्नौर ये मैंने अभी आपको बता दिया, तमिलनाडु यानी कि चेन्नई में स्थित है। ऑप्शन बी साथियों आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न, बिहार में नहरों द्वारा सर्वाधिक सिंचाई किस जिले में होती है? तो रोहतास जिले में होती है। ऑप्शन ए जो होता है सही हो जाएगा। रोहतास जिले में बिहार में सर्वाधिक नहरों के द्वारा सिंचाई होती है। अगला प्रश्न है, संजय गांधी जैविक उद्यान किस नगर में है? संजय गांधी जैविक उद्यान कहाँ पर है आपका? पटना में पड़ता है साथियों। ऑप्शन डी आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, कांवर झील किस जिले में स्थित है? कांवर झील जो है कहाँ पर स्थित है आपका? दरभंगा में, भागलपुर में, बेगूसराय में और मुजफ्फरपुर जिले में। तो आप बता दीजिए बेगूसराय में स्थित है आपका कांवर झील। ऑप्शन बी ऑप्शन सी सही हो जाएगा। अगला है, कौन सी नदी बिहार का शोक कहलाती है? तो कोसी नदी जो होता है बिहार का शोक कहलाती है। और दामोदर नदी जो है आपका बंगाल का शोक कहलाती है। बिहार का शोक कोसी नदी और बंगाल का शोक दामोदर नदी, याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, झारखंड राज्य का गठन कब हुआ था? तो एक नवंबर 2000 को मध्य प्रदेश से अलग करके छत्तीसगढ़ को बनाया गया था, छत्तीसगढ़ को बनाया गया था, ठीक है। उसके बाद एक नौ नवंबर को उत्तर प्रदेश से अलग करके उत्तराखंड को बनाया गया था, उत्तराखंड को बनाया गया था। और पंद्रह नवंबर को जो है आपका बिहार से झारखंड को अलग करके बनाया गया, बिहार राज्य से अलग करके झारखंड को बनाया गया। ठीक है, अगला प्रश्न है गंडक, गंडक परियोजना कहाँ पर है? तो गंडक परियोजना है आपकी वाल्मीकि नगर में, ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है बिहार की किस नदी की उत्पत्ति अमरकंटक में हुई है? तो सोन नदी की उत्पत्ति कहाँ हुई है साथियों? आपके सोन नदी की उत्पत्ति हुई है कहाँ पर? अमरकंटक में। ठीक है, अगला प्रश्न है महात्मा बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ पर हुई? तो बोध गया में हुई, ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा। महात्मा बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई थी? बोध गया में हुई थी। अगला प्रश्न है बिहार में कौन सा बाढ़ प्रवण क्षेत्र है? तो उत्तरी बिहार क्षेत्र जो है ना, मतलब यहाँ पर सर्वाधिक क्या आती है? बाढ़ आती है। उत्तर के बिहार, बिहार के उत्तरी क्षेत्र में साथियों ज्यादा बाढ़ आती है। अगला प्रश्न है बिहार में कितने जिले हैं? तो बिहार में आपके कितने जिले हैं? अड़तीस जिले हैं। इस प्रश्न को भी आप लोग विशेष करके याद रख लीजिएगा, अपने बिहार में अड़तीस क्षेत्र हैं जिले। बिहार में प्राय कैसी मिट्टी पाई जाती है? तो जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है आपके बिहार में। ये प्रश्न आपका बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न है बिहार में कितने प्रतिशत क्षेत्र में वन है? तो साथियों बिहार में आपके सात प्रतिशत क्षेत्र में वन है। मतलब अगर वन चाहिए तो पूरे भारत में तैंतीस प्रतिशत वन होने चाहिए, किंतु आपके बिहार में सिर्फ और सिर्फ सात प्रतिशत वन पाए जाते हैं। अगला प्रश्न है किस देश की सीमा बिहार से जुड़ी है? तो किससे? नेपाल की सीमा जो है बिहार से जुड़ी है। अगला प्रश्न है कुशेश्वर स्थान किस जिले में स्थित है? जल्दी से बताइए कुशेश्वर कहाँ पर स्थित है, जल्दी से कमेंट करके बताइए साथियों। अगला प्रश्न है बिहार की प्राचीनतम नदी किस घाटी परियोजना है? बिहार की प्राचीनतम नदी घाटी परियोजना क्या हो जाएगी? सोन परियोजना हो जाएगी, ऑप्शन ए आपका सही होगा। अगला प्रश्न है पाइराइट खनिज कौन सा है? धात्विक है, अधात्विक है? तो पाइराइट जो होता है ना, पाइराइट का मतलब जिसमें चमक होती है ना वो पाइराइट होता है, जिसमें चमक होती है पाइराइट होता है, ऑप्शन ए आपका बिल्कुल सही होगा। अगला प्रश्न है काटी तापी विद्युत परियोजना, काटी तापी परियोजना कहाँ पर है? तो ये पड़ता है पूर्णिया में, सिवान में, मुजफ्फरपुर में। तो आप बता दीजिए मुजफ्फरपुर में पड़ता है, ऑप्शन सी सही होगा। अगला प्रश्न है बिहार संपन्न है किसमें? तो खनिज कृषि में संपन्न है, ऑप्शन बी आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। किसमें संपन्न है? तो ये कृषि में संपन्न है। अगला प्रश्न है कहलगांव तापी विद्युत परियोजना कहाँ पर है? तो ये पड़ता है आपका भागलपुर जिले में। कहलगांव कहाँ पड़ता है? भागलपुर जिले में। अगला प्रश्न है कौन तापीय विद्युत परियोजना बिहार में है? तो ये तीनों तापीय विद्युत परियोजना कहाँ है? आपके अपने बिहार में है साथियों, इसको याद रखिएगा, आपके लिए तीनों इंपॉर्टेंट हैं। अगला प्रश्न है नवीनगर तापीय विद्युत परियोजना कहाँ पर है? नवीनगर कहाँ पड़ता है आपका? औरंगाबाद में पड़ता है, ऑप्शन सी सही आपका हो जाएगा, औरंगाबाद। अगला प्रश्न है बिहार की पहली रेल लाइन निम्नलिखित में से कौन सी थी? तो ईस्ट इंडिया कंपनी ने जो है पहली रेल लाइन बिछाया था, अठारह सौ साठ में बिछाया था, इसको आप लोग याद रखिएगा। अगला प्रश्न है बिहार में रज्जू मार्ग कौन सा है? रज्जू मार्ग मतलब राजगीर से शुरुआत होती है इसकी। रज्जू मार्ग कहाँ है? आपके राजगीर में स्थित है, इसको आप लोग याद रखिएगा। अगला प्रश्न होगा मंदार हिल किस जिले में स्थित है? मंदार हिल मुंगेर, बांका, बक्सर, भागलपुर या फिर मुंगेर, भागलपुर, बांका या फिर बक्सर। तो ये कहाँ पर है मंदार हिल? बांका में है। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, रेल वर्कशॉप कहाँ पर स्थित है? जमालपुर में स्थित है। ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा। एशिया का सबसे पुराना जो रेलवे वर्कशॉप है ये आपका जमालपुर है। अगला प्रश्न है, पूर्व मध्य रेलवे का मुख्यालय कहाँ पर है? पूर्व और मध्य रेलवे का मुख्यालय है आपके हाजीपुर में, यानी कि बिहार में सिर्फ एक मुख्यालय ही है रेलवे का, वो सिर्फ और सिर्फ हाजीपुर है। अगला प्रश्न है, बिहार की जनसंख्या निम्न में से क्या थी? तो ये जो थी ना 9 करोड़ से अधिक थी आपकी, कब? 2001 में, इसको आप लोग याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, बिहार का सबसे बड़ा नगर कौन सा है? तो पटना जो है ना साथियों, ये आपके बिहार का सबसे बड़ा नगर है, इसको भी याद रखिएगा। महानगर कौन सा है? तो आपका बिहार का ना सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाला नगर भी क्या है आपका? पटना है। अगला प्रश्न है, बिहार की सर्वाधिक आबादी किस जिले में है? तो सर्वाधिक आबादी देखिए मैंने कहा ना, अभी मैंने बताया इस प्रश्न का भी सही जवाब क्या हो गया? पटना हो गया। अगला प्रश्न है, सासाराम नगर का विकास कब हुआ था? तो मध्य युग में सासाराम का विकास हुआ था। ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा। आपको बताना है साथियों कि सासाराम में किस एक किसकी जो है समाधि है, समाधि स्थल किसका है सासाराम में, बताइएगा। अगला प्रश्न होगा कि बिहार का सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला जिला कौन सा हो जाएगा? तो पटना हो जाएगा। पटना जो हो जाएगा बिहार का सबसे घनत्व वाला जिला हो जाएगा। ऑप्शन सी आपका बिल्कुल सही। अगला प्रश्न है, तल चिन्ह की सहायता से किसी स्थान विशेष की मापी गई ऊंचाई को क्या कहा जाता है? तो कहा जाता है स्थानिक ऊंचाई। देखिए अगर यहाँ स्थान विशेष ना लगा रहे ना, स्थान विशेष ना लगा रहे तो वो क्या हो जाएगा आपका? वो हो जाएगा तल चिन्ह हो जाएगा। ये आप लोग याद रखिएगा, क्या हो जाएगा? तल चिन्ह हो जाएगा, लेकिन स्थान विशेष दिया है तो स्थानिक ऊंचाई कर दीजिएगा। ऑप्शन ए आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, मानचित्र में नीले रंग के द्वारा क्या दिखाया जाता है? तो मानचित्र में नीले रंग के द्वारा दिखाया जाता है क्या? जल को दिखाया जाता है, ऑप्शन डी। ये आपके प्यारे साथियों कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न थे, 300 महत्वपूर्ण प्रश्न। जब 19 तारीख की परीक्षा में बैठने जाएंगे तो सिर्फ और सिर्फ आपसे ज्योग्राफी से यहीं से प्रश्न देखने को मिलेंगे। I hope आपको क्लास में बहुत मजा आया होगा। अगर क्लास को पसंद आया होगा तो क्लास को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।